जी हाँ दोस्तों, सलमान खान आखिरकार शहनाज से क्यों दूरी बना रहे हैं, क्यों खफा हैं, आपको बताएंगे इस वीडियो के अंदर। सलमान ने आखिरकार शहनाज से नाराजगी जताकर क्या कही है शहनाज के बारे में। जब से kisi ka bhai kisi ki jaan फिल्म जो है रिलीज हुई है सिनेमा घरों में, तब से भाईजान सलमान खान शहनाज की एक्टिंग से खफा हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, आपको बता दें दर्शक की कफ, दर्शक के खफा होने की वजह से जो है सलमान खान नाखुश है शहनाज से, क्योंकि ओवर एक्टिंग, जी हाँ ओवर एक्टिंग जो है शहनाज कर चुकी हैं इस फिल्म के अंदर। दरअसल दर्शकों का क्या कहना है, शहनाज के इस फिल्म में kisi ka bhai kisi ki jaan में जो उन्होंने एक्टिंग की है, किरदार निभाया है, उसे लेकर जो है बहुत ज़्यादा खफा हो गए हैं सलमान खान। एडिटरों से भी, जिन्होंने एडिट की है इस फिल्म को, उनसे भी क्या कुछ खबर बताएंगे इस वीडियो के अंदर एक एक डिटेल कि आखिरकार सलमान और शहनाज एक साथ क्यों नहीं नजर आए ईद पार्टी में। जबकि पिछली बार अगर देखें, जैसे कि मैंने आपको तस्वीर दिखाई है पपियां झपियां गले लगने की, तो ये पिछली बार यही ईद पार्टी थी, सेम जगह और सेम घर में, यानी कि अर्पिता के घर में ही जो है ईद पार्टी रखी गई थी। और उस टाइम शहनाज ने जो ओवर एक्टिंग की थी मीडिया के सामने, उसे देखकर तो सभी दंग रह गए थे। सिद्धार्थ शुक्ला के मृत्यु के बाद ये पहली बार ऐसा वीडियो आया था शहनाज का, पपियां झपियां और खूब लिपटते हुए सलमान खान को, सलमान ने भी नहीं रोका था। लेकिन इस बार अगर देखें तो सलमान खान जैसे कि आप देख रहे हैं अलग आए, शहनाज अलग आई, लेकिन दोनों की कोई वीडियो या तस्वीर साथ में नजर नहीं आई। वहीं अगर बात करें राघव जुयाल, सिद्धार्थ निगम, जस्सी गिल, इन सभी के साथ जो है सलमान की जमकर तस्वीरें वायरल हो रही है। आज भी जो है पोस्ट किया गया, देखिए तीन चार तस्वीरें जो है सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है, जिसमें कि अपने बड़े भाई के साथ तीनों ही लिपटे हुए हैं। और ये जो तस्वीर है बहुत ज्यादा पसंद किया जा रहा है सोशल मीडिया पर। पहली बार सलमान को इतना जो है हंसते हुए देखा गया है। वहीं सल-, शहनाज की बात करें तो शहनाज से काफी ज्यादा दूरी बनाने पर तुले हुए हैं सलमान खान, और वो वजह है शहनाज की एक्टिंग। जी हाँ, आपको बता दें सलमान खान की फिल्म kisi ka bhai kisi ki jaan जो है सिनेमाघरों में रिलीज हुआ। फिल्म के जरिए Bigg Boss fame Shehnaaz Kaur Gill ने अपना पहला डेब्यू किया BOLLYWOOD के अंदर, लेकिन ना तो दर्शक उनकी एक्टिंग से इम्प्रेस हो पाए और ना ही उनके ओपिनियंस जो है शहनाज को लेकर अच्छे आए। वहीं सोशल मीडिया पर रिएक्शन के मुताबिक दो घंटे चौबीस मिनट की फिल्म में shehnaaz gill को सिर्फ और सिर्फ चार मिनट बीस सेकंड का रोल दिया गया है, वो भी राघव जुयाल के साथ। लेकिन अगर एक्टिंग की बात करें उस चार मिनट बीस सेकेंड की शहनाज की, तो आपको बता दें उसमें भी shehnaaz gill ने अपनी ओवर एक्टिंग से सब कुछ कचरा कर डाला है। ऐसा हमारा नहीं बल्कि पब्लिक का कहना है दोस्तों। वहीं शहनाज के फैंस उन्हें इस ट्रोल ट्रेल में प्रोटेक्ट करते दिख रहे हैं, लेकिन अधिकतर जो ऑडियंस है, जो सलमान के ऑडियंस है, फैंस हैं, आपको बता दें वो शिकायत कर रहे हैं लगातार कि सलमान भाईजान ने शहनाज को, इस पगलैट को बेमतलब ही सिर पर चढ़ा लिया है, इसके एक्टिंग वैक्टिंग बस की तो है नहीं। लेकिन वहीं अगर बात करें पब्लिक की इस बात को देखकर अगर कहे शहनाज की एक्टिंग को लेकर तो भाई हमने कल परसों एक बार फिर से शहनाज की हौसला रख फिल्म भी देखी है, kisi ka bhai kisi ki jaan फिल्म देखने के बाद। तो हौसला रख फिल्म में तो शहनाज ने आधी फिल्म में किरदार जो है उनका मेन लीड एक्ट्रेस के तौर पे निभाया है और माँ की भूमिका निभाई थी हौसला रख में, तो बेहद ही खूबसूरत तरीके से निभाया है और पूरी फिल्म जो है एंटरटेनिंग से भरा हुआ है शहनाज का रोल भी। लेकिन वहीं अगर kisi ka bhai kisi ki jaan में चार मिनट बीस सेकेंड की बात करें हौसला रख को छोड़कर, तो चार मिनट बीस सेकेंड में शहनाज जितना कर सकती थी उतना किया है और हम तो सेटिस्फाई हैं शहनाज के इस रोल से, बखूबी निभाया शहनाज ने राघव जुयाल के साथ।
जो है।
लेकिन वहीं यूजर्स की बात करें ट्विटर पर जो लिख रहे हैं, वहीं आपको बता दें ट्विटर पर एक फ़ैन ने लिखा, ऐसी लड़कियां सिर्फ यूट्यूब और वायरल बिरयानी के चैनल पर अच्छी लगती हैं। एक सोशल मीडिया यूज़र ने एक और ने लिखा कि कितना स्क्रीन सस्पेंस है इसका, किसी ने जवाब दिया वहीं चार मिनट बीस सेकेंड। एक फ़ैन ने और लिखा, मेरी तो समझ से बाहर है कि सलमान खान ने इतनी वाहियात स्टार कास्ट को अपने फिल्म में कैसे ले लिया। इस तरह के तमाम कमेंट्स जो है सोशल मीडिया पर आ रहे हैं। वहीं एक और ने लिखा जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे, एक और ने लिखा इसको पंजाबी इंडस्ट्री में पाँच मिनट का रोल तो कोई देता नहीं है, भाई ने इसे सिर पर खामखा चढ़ा रखा है। अब शहनाज को इस फिल्म को मिलने के बाद जो है kisi ka bhai kisi ki jaan जो जिससे शहनाज ने डेब्यू किया बॉलीवुड में, इसमें तारीफ मिलने की बजाय जो है शहनाज को जमकर ट्रोल मिल किया जा रहा है। तो वहीं फैंस जो हैं शहनाज के वो सपोर्ट करते हुए दिख रहे हैं शहनाज को हमेशा से, चाहे शहनाज अच्छा करे चाहे बुरा करे, शहनाज को सपोर्ट जरूर मिलता है उनसे। और एक बार फिर से शहनाज जो है छा रही हैं बॉलीवुड पर और बहुत जल्द तीन एक फिल्म और है शहनाज की जो आने वाली है, जो दो हज़ार चौबीस में आएंगी, जिसकी शूटिंग शुरू हो गई है। एक तो अनिल कपूर के साथ ही जो है शहनाज आने वाली है फिल्म के अंदर। फिलहाल के लिए आप ये जरूर बताइएगा आपकी क्या है राय शहनाज के इस फिल्म को लेकर, kisi ka bhai kisi ki jaan को लेकर।